एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 122 के सॉल्यूशन को लेकर के। Friends, ये जो है वो मिसलेनियस एक्सरसाइज है। मिसलेनियस का अर्थ होता है आपका रिवीजन। मिसलेनियस का मतलब हो गया जो पीछे आपने बनाए हैं जो टेंसेज, उनके खास करके अभी पिछले 8-10 एक्सरसाइजेस के, और इसके अलावा थोड़े से और पहले के भी। दूसरा इसमें मिसलेनियस में एक होता है कुछ वर्ड्स बस न्यू रहते हैं, पैटर्न सब सेम रहते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर इसमें बहुत सारे मिस्टेक्स होते हैं। मिस्टेक्स होते हैं मतलब इसका मतलब है कि पीछे के 8-10 एक्सरसाइजेस को आप दोबारा बना लीजिए, आप हो सकता है उसके स्ट्रक्चर्स वगैरह को भूल गए और कुछ भी नहीं रहता। और एक दो जो पीछे का बहुत पीछे का रहता है वो एकदम ईजी रहता है, इज एम आर वाला। चलिए, तो इसमें जो है आप देख सकते हैं प्रेजेंट टेंस का मतलब आपको सारा मिलेगा और कंटिन्यूअस, परफेक्ट, ये सब। तो वह और ख़ास करके परफेक्ट का तो अभी चल ही रहा है एक्सरसाइज। अभी हाँ एक चीज़ और कि अभी आपको एक्सरसाइज ऊपर आई बटन में एक्सरसाइज 121 का लिंक नज़र आ रहा होगा, यानी हमारे चैनल पर इस बुक के एक्सरसाइज 1 से लेकर 121 तक के वीडियोज़ अपलोड हो चुके हैं और वो दो Playlist में आपको मिल जाएगा। एक Playlist में 1 से 100 तक मिल जाएगा, दूसरे में 101 से लेकर के और लास्ट तक का मिल जाएगा। तो उसे जा कर के उसका भी लिंक आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो वहाँ से जा कर के आप देख लें। इसके अलावा junior Oxford Junior English Translation का बुक जो है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा जो है वो आपको Oxford Junior English Grammar का भी कंप्लीट हो चुका है, करंट इंग्लिश ग्रामर का बस लास्ट होने ही वाला है। तो उन सब के भी Playlist आपको नीचे आई बटन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, कुछ के आई बटन में ही मिल जाएंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। तो सुबह से जब रह रहा है रही है तो इज एम आर के साथ I N G होता है, लेकिन जब सुबह से शाम से 2 घंटे से रहे तो वो फिर present perfect continuous हो जाता है, इसलिए हो जाएगा he has been running since morning. तुम सुबह से नहीं पढ़ रहे हो, you haven't या you have not been reading since morning. वह बचपन से कुछ नहीं कर रहा है, ही हैजंट या he has not been doing anything since his childhood. किसी के बचपन जवानी की बात हो, his हर जो भी है उसके हिसाब से ही है, तो his सी रहता तो हर, मी आई रहता तो माई, है ना, ये लगेगा ही। अगला है वह लापरवाही से पैसे खर्च करता है, है ना, तो he has been करता रहा। देखिए एक पहचान ये ता रहा है ती रही, या नहीं तो रहा है रही है में से लग जाए, है ना, तो he has been spending money carelessly. अगला है क्या राम बाबू 2003 ईस्वी से इस विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, has Ram Babu been teaching in this school since 2003। क्या तुम गत सोमवार से अंग्रेजी नहीं पढ़ रहे हो, हैवंट you या have you और तब not been reading English पढ़ रहे हो, reading English since last Monday या मंडे लास्ट, दोनों होता है, लास्ट मंडे भी होता है मंडे लास्ट भी। और भी एक्सरसाइजेज में ये बात मैं बता चुका हूँ।
आप नौ बजे से क्या कर रहे हैं? What have you been doing since nine o'clock. Since for के बारे में भी मैं बता चुका हूँ पिछले वीडियो में भी हल्का सा, चलिए कुछ लोगों को कन्फ्यूजन हो तो बता देता हूँ। फॉर का प्रयोग जो होता है वो चेंजेबल में होता है, चेंजेबल जो बदल जाए बार बार, है ना। और सिंस जो है वो फिक्स्ड में होता है, जो कि फिक्स्ड रहता है। कहने का मतलब ऐसे बुक में देखेंगे तो सिंस का प्रयोग रहता है आपको कि ये जो है पॉइंट ऑफ टाइम के साथ लगेगा और फॉर जो है वो पीरियड ऑफ टाइम। लेकिन वो समझना थोड़ा बहुत लोगों के लिए मुश्किल हो सकता है, इसलिए मैं आसान भाषा बनाया हूँ, फिक्स्ड और चेंजिएबल। देखिए फिक्स्ड क्या है, जैसे मैं कहूँगा कि नौ बजे से पढ़ा रहा हूँ तो फिर क्या हो जाएगा, अभी भी नौ बजे, दो घंटे बाद भी कहूँगा नौ बजे, तीन घंटे बाद भी कहूँगा नौ बजे से पढ़ा रहा हूँ। लेकिन मैं कहूँ कि नौ घंटे से पढ़ा रहा हूँ, एक घंटे बाद क्या हो जाएगा, दस घंटे से पढ़ा रहा हूँ, दो घंटे बाद क्या हो जाएगा, ग्यारह घंटे से पढ़ा रहा हूँ। तो इसलिए जो जो चेंजेबल है, जैसे पाँच दिनों से रहे तो आपको फॉर फाइव डेज लगेगा, क्योंकि कल छः दिन फिर सात दिन, लेकिन पाँच दिन पहले मान लीजिए मंडे कहूँ तो मंडे फिक्स रहेगा। और अभी जो मैं बता रहा था तो उससे भी ज़रूरी है कि अभी ऊपर आपको आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी एक Playlist नज़र आएगा, important grammar topics in English. उसमें जाकर के आप टेंस का मैंने जो एकदम शुरू से लेकर के मतलब जीरो से हीरो लेवल तक का वीडियो बना दिया है पांच पार्ट्स में, तो उन्हें आप ज़रूर देख लें। आ, ये तो सॉल्यूशन वीडियो है, इसमें तो मुझे सिर्फ आंसर बताना है। चलिए इसके आंसर हालांकि बुक में भी दिए हुए हैं, लेकिन मैं आपको इसको क्लियर करके बताता हूँ। तो ये हो गया। उसके बाद वह दस दिनों से कहाँ रह रही है, where has she been living for ten days. वह कब से इस मकान में रह रहा है, पिछले एक्सरसाइज में भी बताए थे। कब से का सिंस when हो सकता है या फिर फॉर how long भी हो सकता है, जो कि आप इसमें देख रहे हैं, for how long has he been living in this house. वह शाम से क्यों नहीं आ रहा है, वाई हैज़ंट ही या फिर वाई हैज़ ही और तब not been coming since evening. अगला है मैं वर्षों से आपका इंतज़ार कर रहा हूँ, I have been waiting for you. Wait के साथ हमेशा फॉर लगेगा, फॉर you for years, वर्षों का फॉर ईयर्स। उसके बाद है वह रात से खाना क्यों नहीं खा रही है, है ना, why hasn't she been eating since night. तो इस सब में सिंस the night वगैरह की ज़रूरत नहीं है। आप सुबह से विश्राम क्यों क्यों कर रहे हैं, why have you been taking rest since morning. आप इस नौकरी के लिए कब से कोशिश कर रहे हैं, फॉर how long या फिर since when have you been trying for this job. आगे बढ़ेंगे। अगला है आ, क्या वह सुबह से दौड़ रहा है, तो has he been running since morning. Friends ये छोटा सा एक्सरसाइज था, यहीं पर समाप्त हो गया। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ, थोड़ी देर से ही सही। और साथ में हमें ये भी बताएं कि जो है हमारे वीडियोज़ आप सभी को कैसे लगते हैं। कमेंट आजकल आप लोगों के अच्छे से आ रहे हैं, इससे हमारा उत्साहवर्धन होता रहता है। चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ना पसंद आए तो डिसलाइक करें, और जब पसंद आ जाए और आप अपनों का करते हो केयर तो इस वीडियो को कर दें शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।